अगर हम बात करें यहाँ पर ट्रांस्फोर्मिक प्रिंसिपल की तो वह कब डिटेक्ट हुआ यहाँ पर हीट किल्ड एस स्ट्रेंड जो की क्या था हीट किल्ड हीट किल्ड आर स्ट्रेंड के साथ यहाँ पर इंजेट किया इंजेटेड इंटु माइस इंजेटेड इंटु माइस दैन माइस जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाया तो यहाँ पर क्या हुआ कि सम्हाव जो यहाँ पर R-strain है और किसके अंदर change हो गया S-strain के अंदर वाइरुलेंट बन गया तो वही हमें find करना option के अंदर When live R-strain of streptococcus pneumonia were injected into S-strain यह भी नहीं होगा Heat killed R-strain, heat killed R-strain नहीं होगा When heat killed as strain of streptococcus pneumonia were injected into R-strain Then यहाँ पर क्या होगा Transformation होगा और उसको जब inject करेंगे माइस के तो माइस यहाँ पर क्या हो जाएंगे मर जाएंगे, survive नहीं कर पाएंगे तो answer हो जाएगा यहाँ पर D